बॉलिवुड फिल्मी फ्रॉड्स दोस्तों जैसे के आप लोग जानते हों हमने इस नाम से ये स्लीज एक शुरू की है जिसमें हम फ्रॉड की अलग-अलग कहानिया शेयर करेंगे किस तरह से फ्रॉड होता वो शेयर करेंगे तो बहुत से लोगों ने अपनी कहानिया शेयर की हैं हमारे साथ लोग कत्राते हैं सामने आने से लिए और एक बड़ा अनोखा तरीका में आपको बताना चाहता हम कि जैसे जैसे लोगों का एक्सपिरियंस फ्रॉड के बारे में लोगों को नौलिज होती जाती है तो जो फ्रॉड करनेवाले लोगो है वो नए ने तरीके इजाऱ करते हैं फ्रॉड करते हैं नई नए तरीके से लोगों को बेखुफ बना Ved s of अज एski एक अनोखा एक तरीका में आप लोगों के सामने लेके आया हो कि किस तरह से नए एक कलाकार को फरोसे में लेके वो उसके साथ फ्रॉड किया जाता है अब फिर हम बार में ये डिस्कस करेंगे कि ये फ्रॉड क्यूं है और हम क्या कर सकते हैं और ये फ्रॉड होता क्यूं है एक्टर के साथ फ्रॉड होता क्यूं है और इससे कैसे बचा जा यह हम बात करेंगे तो आज जो मैं आप लोग उनके साथ जो यह किस्सा जो है फ्रॉट का में शेयर करूआ यह मेरी क्लास के तोटिंग स्टुडेंट्स के साथ को और उनकी अपनी गंती थी इन लोग की अपनी गंती है जिसकी वज़े से इनके साथ फ्रॉट तो गुआ क्या मैं आपको बताता हूं मेरे लास्ट पैच में इस लोग थे क्लासेज में तो एक लड़का उन में से उसने मुझसे कहा सर मुझे बस बुछ दिन की ट्रेनिंग चाहिए सब एक माहिना मुझे आप थोड़ा सा प्रिपेर कर दो तो मुझे कोई फिल्म में काम मिल रहा है तो जब उसने मिट-बस आन काम मिलना चाहिए तो अब उसने क्या किया मेरी क्लास के और दो-तीन लड़कों को सब को मतब वो एक कास्टिंग डरेक्टर का नमबर दे दिया जाओ उसको अब मिलो आप यहां हम क्या है कि किसी का नाम नमबर शेर नहीं करेंगे कि यहां हमें किसी को बद्लाम नहीं करना ह किसी को किसी के पेट पे लाग नहीं वाने वह का अपना दंदा है वो चला रहे हैं कि चलाने तो अपनी सेवटी देखना हमारा काम है तो वो जो कर रहे हैं उनको करने दो लेकिन अपनी सेवटी हमें लेकिन अब यह लोग चले गए आप जाने के बाद अब जाने के बाद प्रेटरों के नाम बदा दिया, नाना पाटेकल है, नसीरती इंशाह है, यह है, फलान आइक्टिम का एक्टर, सल्मान खान क्रड़क्शन, यह बहुत बड़े बड़े नाम है, अब यह लूग जाके, अच्छा ओफिस सेट अप किया हुआ, और भाई ऐसा है, अब उसने क्या क्या किया, काम क्या उसना, कि जो भी आप को अडिशन देने कहे, आप को एक्टिंग आती है, नहीं आती है, आप बोल सकते हो, नहीं बोल सकते हो, अच्छे हो, बुरे हो, आप अज अच्छे हो, पुरे हो, आप अज अच्छा बोल दिया, तो थोड़ा सा अच्छा बोल दि यहां को यह देकर कि राते कि उसने कुछ परफम नहीं किया तो प्रफॉर्म ने की तुटीक है है नहीं कूप है विए च्छा इसवे लपेट submitted कूप जुटीक क्योंकि उसको सामने आदिकमान भाई मैंने एक्टिं किया ही नहीं है तो इसको बूल ठीक है यार यह गुरुप है बीस परटीस फॉजियों का गुरुप है पुरी फिल्म में रहेगा स्टार्ट को एंड रहेगा आप पुरी फिल्म में रहोगे कोई बात नहीं है अभी इस अर्टिस कार्ड मैं कि जिसके पस आइर्टप कार्ड होता है वह इसी जगे जाता है本当 है हिए और किको चेंट के नांपे बहुत बहुत में पूल जादालूप मैंची है पॉइंट क्या हम है आगे बढ़ने से पहले मैं अपको यह बता करनाूँ है कि कि旦ि आ अनलीकह शे है आप कहीं भी फोटो भेजेंगे ना तो वहाँ से फोटो भेज आपने वीडियो भेजा आपको मेल आएगा, मैसेज आएगा कि आप फलाने फलाने पोजेक्ट के लिए सेलेक्ट हो गए हैं अब आपका एक्रिमेंट होगा ये होगा आप डॉक्यमेंट भेजिये, पैन काड़, आधार काड़, ये चीज वो वो चीज फलाना थिम का भेजिये और एंड में नीचे होगा आटिस काड़ यहीं सारा खेल है खेल क्या है कि जो भी इंसान, जो भी नया बंदा है ऐसे किसी एड या किसी भी नमबर पे फो तो भेजएगा उसको ना थो एक्टिंग की नॉलेज आ इंड़स्ट्री की तो आटिस काड़ तो उसक के उसके पास बास होगा ही उसको नॉलेज भी नहीं होगा और जिस आत्मी के पास आटिस कार्ड है या सिंता का मेंबर है या शिवसेना का मेंबर है मंसे का मेंबर है जो भी जैन्मीन कार्ड है उसके पास और उसको जिसके पास भी जैन्मीन कार्ड है उसको इन सब जोल है पाटो की नौलेज होते लिए वो इस चक्कर में पढ़ेगा और आर्टिस कार्ड के नाम पे दो हजार चार जार किसी की जेब से निकाले जासे हैं बहुत इजी सी बात है और इसमें ज्यादा तर जो है 15-20 साल से लेके 25-30 साल तर के लोग वो लोग पस्ते हैं जो फाइनेशली डिपेंडनेंट नहीं हैं के बेबल नहीं है अपनी ड्रेन के जिसके लिए ना आपकों पे लड़ने के लिए आओगे ना कहीं होट किस करोगे लुए ना दुबाना बस यह सोच हो गया इंडस्टी चलिए तो यह मैटर हुआ है अब उसने क्या किया किया आटिस कार्ड कौन सा है आपके पस इसको भी मालूम है कि आटिस काड के नाम स यह फिल्म है इसमें फॉजी के करेक्टर है और पूरी फिल्म में रही डायलोग नहीं है तुम्हारा एक लड़के ने तुड़ा अच्छा परफ़र्म किया तो उसको बोला लिए समगा यहीं है अच्छा रोल और आट के साथ कुछ दोस्का इस का इसका रोल करते हैं नहीं तो फिर अन्हों नाम पता है एक जो काफि फेमस है और मैंने भी जब सुना तुम्हें लगा है यह नाम तो बहुत फेमस हैं बड़े बड़े इवेंट सिरो पर नहीं सपथ कार्ड तब से बनाना ने करें, मैंने तो सुना नहीं, मैंगा तो इतना experience यहां पर हुआ, निस का सब्सक्राइब था कार्ड इस देना है, फिर ने उसके पाद 10 10000, तब आपका कार्ड और मनेट होता है, और यह हमारा जो कार्ड है, यह प्लैदुन आपके सामने आप्स बोले हमारी तरफ से कोई कंपल्शन नहीं कि आप हमारा कार्ड बनवालो अब यहां आदमी भरोसा करने लगता है तो अब वह लोग जो मेरे पास आये उसी एक लड़के ने मुझे बोला तो मैंने का भाई देखो कि एक ने तो आखे मुझे बोला कि सिंटा का बनवाना हैं मुझे और दो रड़कों ने दो एक तीन लड़कोना वहीं उनको शाड़े साथ-साथ-साथ अजार का निकाल के दे इदी है पर एक मेरा स्टुर्ण बुलने हैं जल सब मेरे को तो सिंटा का ही मनाना है क्योंकि सिंटा वालो इनका काड इनकी शूटिंग में तो चलेगा लेकिन और कहीं नहीं चलेगा तो फिर मुझे बनाना पड़ेगा तो अब मेरे पास वो लोग आके उनसे सलामा शुरा क्या पूचा है मैंने का भाई देखो मुझे यहां पे बॉंदे में इतने साल होगे काम करते हुए मैंने ये काड नहीं सुना है ठीक है होगा जैन्मीन भी हो सकता बड़ मैंने सुना नहीं है और फिर एक बात यह है क्यार अगर आप सिंटा का काड बना लेते हो तो फिर वो आपका सब जगल चलेगा नहीं सर वो बंदा जैन्मीन है वेबसाइट दिखाने लगे ये वो सब ऐसा है वैसा है तो नहीं कर देखो मैं तो सिंटा काई काड प्रेफर करूआ लेकिन अगर आपको लगता है कि ये साड़े साथ वजार देखे आपको शूटिंग में जाने का मौका मिल रहा है आपको लिए लगता है कि ने शूटिंग में चले जाने कि 10 दिन पर कर दिन महाचभ पैसा भी ना मिले आपको सिखने को ही मिल रहा है तो भी ये साड़े साथ हजार ज्यादा नहीं है लेकिन अगर बार में ये पता चले कि इसाड़े साथ हजार देके उन्होंने कोई काड अब इतनी बात जब मैंने सुनी उनकी वेब साइट देखी तो मुझे भी लगा हाँ भाई जैनमीन होगा हो सकतर शायद कुछ काम हो तो अगर तुमको लगता है ना के यह जैनमीन है? वो तुम्हारा टीसिए हो भी मैं नहीं सजेस्ट करूँगाँ मैं अभी यह सजेस्ट करूँगा के आप सेंट आ का कार्ड बनाओ याश शिटेन का बनाओ की कुछ भी उन्नीस थी कि इसमालों तुमने कार्ड बना लिया नहीं शूप हुआ आगे नहीं चल तो पिर आपके पास अपना एक सिंटा का है तो आपको आगे प्रॉब्लम नहीं होगी ना पट नहीं हो लोग माने उन्होंने तीन लड़कों ने दे दिया पैसा निकाल के कार्ड निकालने के बाद अब उसके बाद क्या हुआ उन्होंने सामने वालों ने जो जैसा बोला था कि एग्रिमेंट हो जाएगा फिल्म का उन्होंने एग्रिमेंट दे दिया तो उस एग्रिमेंट हो जाएगा फिल्म का उन्होंने एग्रिमेंट दे दिया तो उस एग्रिम सेप्टेंबर या उक्टूबर का महिने में यह सब चल रहा मैंगर और जो एग्रिमेंट दिया उसमें शूटिंग डेट आपने कबकी मेंचन किये दो हजार उननीस जून यानि के सीधा-सीधा तेर पहुने दो साल बाद की डेट है अब आप क्या करें कि अब कुछ नहीं कर सकते हो मतलब देखने से पदाचाओ रहे आपने है तो अब और सावाट का अब मिवाम करें आप किया करने है ऑई सीधी सी बात है ज़सर आदम ही मौं पे ञार है तुनिया बदलता हा कि नो tarp स when तो हम इस पॉइंट में बात करें कि यह फ्रॉड कैसे है तो पहली चीज़ जो कि छोटे-छोटे जो चरक्रेक्टर्स होते हैं जिसे गुरुप में जो होते हैं नॉर्मली उनके एग्रीमेंट नहीं होते हैं मैंने बहुत काम किया Cuando a day or day of night जो एग्रीमेंट नहीं होते है एग्रेमेंट जो नॉर्मली वह वह किये जाते हैं जो पॉइंट इंजह पह्चान जाते हैं अधो पक्रांडज जो पहचाने जाते हैं ऐसे गर गूरुप दिफाने कई पचास पॉजी तो वो बेख देता रही है, तो पहली चीज तो यह है, दुसरा जो वो agreement का format मैंने देखा, तो देखने से पता चला, fake है, कुछ भी detail उसमें नहीं दिया हुआ है, ना उसमें जो producer, production आले हैं उनके sign है, ना उसमें जो artist है, उसका sign लिया है, और normally agreement वो valid होता है, जो stamp paper है, आप simple paper पर पर कुछ लिख के भेदे हैं, तो वोट है, उसकी वोई value में गल्प आप चाहें कि उससे vote case करें, नहीं कर सकते हैं, अब अगला सवाल है, कि अब इसमें हम क्या दर सकते हैं, लिगे हम कुछ नहीं कर सकते हैं, जिससे आपके जेव साड़े साथ हाजार गए, बिल्कुल आप बिल्कुल कुछ नहीं कर सकते हो, उनका कुछ भी नहीं विगार सकते हो, क्यों? क्योंकि उन्होंने आप से साड़े साथ हुजार में कार्ड बनाने के कार्ड बना के आपको दे दिया, तो यहां, वो कहते हैं, बही हमने तो कार्ड बनाने का पैसा लिया था, कार्ड ब तो आप 1-दियन्द voter कफेगan के उखकर जब घा है कि जो सही काम करने वाला बंदा होगा पूसको पर चुछला कि ज़री में जातर है तो आप यह बढूद जल्ब आप डिकने वाला हगा मैं आत अपने गान जायगा आपने शहर मरावना हमा रह के जाएगा तो वहार तरस से सेफ है, आप जाकर काम के लिए भी भोलते हैं या आप गलत है या आपने आर्टिट काड गलत बना दिया या यह है तो उन्होंने पर टीक है तुमारे को काम का एग्रिमेंट दिया रहा है आप जब फिल्म शुरू होगी तब ही तो ना अगर गड़ साल बाग दबल है हमारी शूटिंग हमारी डेट के अगोणई नहीं होती है या हम आप काम नहीं देते हैं तब आप बोल लेंगे सलेट के तो तब ततें डर्फ़ साल स्यगां आप आप कुछ बूल नहीं सकते हैं को देर साल के दुमिक दुद्धी दुनिया कहा कर तो अर्फ आप पता नहीं आप पर पंवे नहीं रहोगिए ़ो वहा रहेगा नहीं रहेगा तो कुछ नहीं, तो यहां हम उसको fraud भी नहीं बोल सकते, यहां हम कह सकते हैं कि नहीं, किसी चीज को गलत तरीके से बेचा गे रहे हैं, ऐसी चीज आपको बेच कुछ गलत प्रॉमिस करके कोई चीज बेच देते हैं न, जैसे आजकर बॉत चल रहा हैं, यह लोगे तो पदले हो जाओगे, यह खाओगे, तो मोटे हो जाओगे, बट ऐसा कुछ होता नहीं, लेकिन यह सब ठूप बोल-बोल के चीजे लोगों को बेची जाते हैं, तो यह एक चीज की गलत तरीके से मार्केटिग है, खीक है, आपना कार बेच रहे हैं, अब क्या है कि आप, आर्टिस् प्रॉप्शन भी तो करना चाहिए, अब, कितने फर्जी कंपनिया हैं, कितने फर्जी एंजी ओ, फर्जी कंपनिया कोलते हैं, लोग पैसे का उटाला करने के लिए, बट उन्होंने कंपनी खोली हैं ना, इसी तरह से, कि ठीक है, उनको समझ में आता है, आर्टिस कार्ड ब उन्होंने कार दे दिया, बनाके उन्होंका काम खत्ब, आप शूटीं में कोई प्रॉब्लम होती है, उनका मतलब है कि नए आर्टिस पैसा बसी है, अब, अगला पॉइंट ये आता है, कि ये फ्रॉड होते क्यों है, ये इससे होते क्यों रूटा जाते हैं, तो, इन्सान क रूटता कौन है, इन्सान को उसका लालच ठकता है, उसकी खुद की जो एक किसी चीज को बिना मेहनत के, बिना गोशिश के हासिल करने की जो इच्छा है, वो ठकती है, मेहनत ना करने की जो इच्छा है, वो ठकती है, बहुत आसानी से किसी चीज को हासिल करने की इच्छा ह अगर आप कोल किसी ने ठगा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि सामने वाला ज्यादा चालाख है या इंटेलिजर्ट है इसका मतलब यह है कि आप कही ना कही अपने लालच के उसमें आगे हैं अपनी लालच के वेजे से ठगे तो है कहा है अगरेजिमेंगे कि everything glitters is not good कि हर चमकने वाली चीज सोना नहीं लेकिन ज़रूरत से ज्यादा चमकने वाली चीज तो बिलकुल ही नहीं अगर कोई चीज ज़रूरत से ज्यादा चमकती है तो वो तो बिलकुल बिलकुल ही फेक तो यही चीज यहां पर भी लागू होती है कि जब आपको यह लगे कि कोई चीज आपको बहुत आसानी से मिल रही है या आपको किस चीज के लिए बहुत बुशिश नहीं करनी पड़ रही है या ऐसा लगता है कई बार ऐसा होता है कि सब कुछ हमारे अकॉर्डिंग होने लगता है हम कहीं मिलने गए और हमें लगा कि नहीं है काम होगे नहीं हाते ही होगे बिलकुर बहुत आसानी से जब आपको लगे कि सब कुछ आपक्या कॉड़ी हो रहा है तो आपको सावखान हो जाना चाहिए तो भी उच ना कुछ करो पदा है कि चेंजमीन जगे जब जाओगे ना आप काम करने है वहां आपको कोई भाव नहीं देगा बहुत इंतजार करना पड़ेगा बहुत भागदौर करनी पड़ेगी किसी से मिलने के लिए बहुत टाइम देना पड़ेगा ऑडिशन होगा एक बार दो बार चार बार ऑडिशन हो प्रिशिक रिवार्मन फोटो वीडियो यह सब करना पड़ेगा वहीं किसी फेट जगे जाओ अपने अपना मोबाइल से सेल्फी फोटो किसके बेज दिया उन्होंने पुला लगा है आजाओ यह सेलेक्ट हो गया यह प्रोजेक्ट है साइट रूल है यह रूल है तरह तरह के टो कुसे चलेगा तो कभी भी किसी चीश को बहुत आसानी से बिना मेंट के बिना किसी इंवेस्टमेंट के जब आप हासिल करने का सूचते हैं तब अब ठगे जाते हैं कि जाते हैं कान यहां से पकड़ो है तो वहिं आप सही जगह प्रीश चमधने पैसा करो अपने एसाब से करो मेहनत करो तो सही रास्ते पे जब जलेंगे ठीक है थोड़ा सस लंबा अपका रास्ता हो जाएगा तोड़ी मेहनत होगी कि लेकिन उसका रेटन आएगा वही पैसा करच के अगर आप अपने उपर करो, आज आपने ट्रेनिंग लिए, एक्टिंग सीखिए, तो जो हुनर आपके पास आएगा, वो सारी जिंदगी आपके साथ रहने मादा है, वो जो इंडस्ट्री में घूनके एक्सपीरियंस आप घटा करो, वो नॉलेज आपके स आप, आप एज एन एक्टर अथॉरिटी है, हाँ यह एक जिस में बोलना चांगो कि आर्टिस्कार से काम नहीं मिलता, एक अथॉरिटी है कि आपकी आइडेंटिटी एज एन एक्टर हो जाती है, लेकिन काम आदिशन से ही मिलता है, तो वो एक आपके पास होगा, आपने अ हावे किसी की बातों में ना आए, लुभाओने वादों में ना ए, कि मैं तुमें काम दे तुमाभे पास पोटफोलियो मना लो, आर्टिस कार्ट अलो में ये कातुम है, दिलकुल नहीं है, अपना ट्रेनिंग करें, जो भी है, अपने हिसाब से काम करें, और जो बहुत सिंपल है, इस फिल्मी फ्रॉड से बचना बहुत सिंपल है, वह यह आपको बेवकूफ नहीं बना सकता, बस आपको छोटी छोटी बात होगा थ्यान रखना है, पहली चीज है, आर्टिस्गार्ड के नाम पे, पूप्पोलियों के नाम पे, काम के नाम पे, एंक्रीमे ठीक है, सब शीज ज़रूरी है लेकिन आप अपने शाल से करो, लेकिन कोई अगर आपको यह प्रॉमिस करता है कि मेरे पस Altis Cards बनाओ, मैं काम दोऊा फिल्कुल नहीं, मेरे पस Portfolio बनाओ, मैं काम दोऊ, फिल्कुल नहीं झीANA, सिंपल सहा, और दूसरी कोई, की नहीं है। हाँ एक चिज, जिसरे जिसरें कपुछ음 करते हैं। यहाँ थोड़ा सा मामला अलग है... बहुत सारी कायशटिंग एगशिंस थकी जेंस हैं, तो registration fees नहीं लेते हैं। और बहुत सारी लोग लेते हैं... तो अब जो लोग लेते हैं रेजिस्टेशन पीस वहां आपको देखना है कि इनका बैक्ग्राउंड क्या है इनोंने क्या किया है क्या नहीं किया है और रेजिस्टेशन पीस नॉर्मली ने मैसे होती है threatening की भी रहा एक 2, 3,000 अगर आप 1000 का दिन फरी धुम करता आप एक नोंदी हम भुषू के अब Model पर वहादा मोद से पीज़ूर लेकिन यह वतिता है फ़वशों वसूबर मांज है और आपका सी समय जो यह गपार दोंगे सकते है कुछ आर्टिस्ट इ каких कों सब्सक्राइब की Ho और मैंने भी रेजिस्टीशन Assembly है तो भै भेजुसनेस है वो लोग भी तो वो भी कमाने के लिए बैठा है, समाज सेवा यहां कोई भी नहीं कर रहा है। कोई भी आपको यहां पर एक्टर बनाने के लिए नहीं बैठा है, अपना बिजनेस करने के लिए, चाहे वो जैनुन है या फायदा देखना आपका काम है। यहां जो भी इंसान बेठा है तो आपकेart के आपके एक्टिंग थे लाइफ से आपको लेना देना है आपकी लाइफ से जो बड़ता है किसी चीज़ से उसरफ आपको पड़ता है यह देखना आपका क्यां कान सामने वाला पैसा देना है हाँ एक जिज़ बोलोगह मैं जय से मेरे अधम हैCloud कई मेरे केसे बात करेंग़ा prints कर दिरैक हलत्र भाई हमारी संथा चुछी पिर ईपना वाल्डिशन क कोगहिंग an चैनला वैर्श काम आएका था पता है आएकाशाएं भा मैं लिए 3300 पर इस काम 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 हों आपके पास अगर कोई काम आता है फिर हम आपको इंफॉर्म होगा कि आपको दस जगे घूमना नहीं है और जो फेक लोगों होगा है तो क्या होलेगा ठीक हाँ, बिरबास आप रगिस्टेशन ना देता हो ना खावी खावी है अब ये शूट आने वाला है ये आने वाला हूँ आप रगिस्टेशन कर जो भाद पर रहा है यह है, और जो जयनमेन आत्में पावोरो पहले ही पूरतेगा क्यों वो यह चाहता है कि भाई यह मैं इसको फेट प्रॉमिस करना मुझे तो काम करना है कल से पने परफोर्ट करकर परिशार करेगा तो यह चीज है क्योंकि पैसे लेके आपको फोई एक्टिव नहीं बना सकता है बिल्कुल नहीं बना सकता है और यह तो आज की थोड़ी बात हमारी लंबी हो गई अगर आप मेंसे भी किसी के साथ कभी कोई ऐसा फ्रॉड हुआ हो तो आप हमारे पास आई हैं हमारे साथ अपना एक्स्पिनि रह गई हैं तो मैं अभी आखिर में बता देता हैं जब यह सब जो पैसे का काण का जो अब आच चल रही है तो बंदे ने कैसे भरोसा दिला अरे तुम लोग क्या सूखते हो कि मैं तुमारे साथे साथ अजार से कुछ होने वाला क्या है यह मेरा ओफिस है यह मेरा स्टाफ ने रखा हूई यह और अच्छा पाउ और पॉश आपस्पराया थे और तुमारे साथे साथ हजार से मेरा क्या होगा अ को लड़के बीस सूखते है भाए कि आपके जैसे दिन में एडिस दस लोग जाते हैं वहां पे 12 में जाकर साथे साथ्चा क्या होगा निए तो 10 अटम तो फो चुछ नहाई बाई बादा